तो इन प्रश्नों के द्वारा आपने देखा कि किस प्रकार जब पूंजी का समायोजन दिया गया होता है तो वहाँ पर हमको थोड़ा सा ध्यान देना होता है कि किस तरह से पूंजी का समायोजन करना है, किस अनुपात में करना है और अलग-अलग साझेदार को देय राशि जो है एक्चुअली उनको देय राशि है या उनसे प्राप्त होने वाली राशि है, इसको हमको बहुत सावधानी से देखते हुए इस तरह के प्रश्नों की कैलकुलेशन करनी है। अब जो अगला हमारा टॉपिक है वो है साझेदारों की मृत्यु। अभी तक हम देखते आ रहे हैं कि जो हमारी एंट्रीज हो रही हैं, जो हमारी कैलकुलेशंस हो रही हैं, वो मृत्यु और निवृत्ति दोनों में बराबर ही हो रही है। लेकिन थोड़ा सा माइनर डिफरेंस हम कह सकते हैं कि जब हम निवृत्ति की बात करते हैं और मृत्यु की बात करते हैं तो थोड़ा सा वहाँ पे डिफरेंस हो सकता है। जैसे जब साझेदार की मृत्यु होती है तो जो साझेदार होता है वो एक्चुअली साझेदारी से स्थायी रूप से अवकाश ग्रहण कर लेता है, ऐसा हम मान सकते हैं। दूसरी बात हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे साझेदारी तो समाप्त नहीं होती है। एक साझेदार अगर मृत हो जाता है तो शेष जो साझेदार रहते हैं वो हमने देखा कि बहुत सारी कैलकुलेशंस हो जाती हैं, उसके उत्तराधिकारी को उस राशि का भुगतान कर दिया जाता है और फिर बाकी जो व्यापार रहता है वो वैसा ही चलते रहता है। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात होता है कि जब मृत्यु होती है साझेदार की तो वहाँ पर हमको तत्काल यानी उस समय जब आ, साझेदार की मृत्यु होती है उसके जस्ट बाद उसको कितनी राशि हमको देनी है उसके उत्तराधिकारी को, इसकी कैलकुलेशन हम करते हैं। जबकि निवृत्ति में कई बार हम ऐसा करते हैं कि वर्ष के अंत में जब लेखों का समापन होगा तो वहाँ पर जो राशि कैलकुलेट होकर आएगी वो हम उस साझेदार को देंगे, ऐसा मान लिया जाता है। तो इन कुछ बिंदुओं के आधार पर हम ये भी कह सकते हैं कि निवृत्ति और मृत्यु में थोड़ा सा फर्क है। अगर हम इसके फ़र्क को समझ लें तो हम दोनों के बारे में बहुत आसानी से जान जाएँगे कि साझेदारों की निवृत्ति क्या है और साझेदारों की मृत्यु क्या है। तो अगर हम डिफरेंस देखते हैं तो पहला पॉइंट हम ये देखते हैं कि यहाँ पर जब साझेदारों की निवृत्ति होती है तो हम ये कह सकते हैं कि ये देय राशि जो है निवृत्ति की दशा में इसकी कैलकुलेशन को हम व्यापारिक जो वर्ष होता है, व्यावसायिक वर्ष जो होता है उसके अंत तक हम रोक सकते हैं। जैसे अगर हमारा जो वित्तीय वर्ष है फर्म का, अगर वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च है तो और अगर बीच में कोई साझेदार रिटायर हो जाता है तो हम उसको रोक सकते हैं कि जब हम थर्टी फर्स्ट मार्च को अपना बैलेंस शीट मेंटेन करेंगे, क्लोज करेंगे, तो वहाँ पर जो तुम्हारे हिस्से की ड्यू अमाउंट आएगी वो हम तुमको देंगे। लेकिन मृत्यु के कंडीशन में वैसा नहीं होता। जब मृत्यु होती है तो उसके तुरंत बाद कैलकुलेशन करके हमको उसको उत्तराधिकारी को देना होता है। एक तो ये डिफरेंस है। दूसरे डिफरेंस की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि वर्ष के अंत में अलग से लाभ हानि की गणना यहाँ पर करने की जरूरत नहीं पड़ती है। पूरे फर्म का एक साथ लाभ हानि खाता, पुनर्मूल्यांकन खाता और चिट्ठा बना दिया जाता है और निवृत्त साझेदार के हिस्से में जो बैलेंस बचता है वो उसको दे दिया जाता है या लेने का कुछ है तो उससे ले लिया जाता है। लेकिन मृत्यु की दशा में ऐसा नहीं होता है। अंत वर्ष के अंत या फाइनेंशियल ईयर क्लोज होने का इंतजार यहाँ पर नहीं करना है। फर्म के मध्य में अलग से खाता बनाना पड़ता है। जैसे डिफरेंस हम यहाँ पर कहें तो निवृत्ति की दशा में अलग से खाता बनाने की जरूरत नहीं होती है, लेकिन मृत्यु की दशा में अलग से खाता बनाना पड़ता है। तीसरा डिफरेंस हम ये कह सकते हैं कि जब निवृत्ति होती है तो जो हिसाब किताब होता है वो निवृत्त साझेदार के सामने प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है और मृत्यु की दशा में जो हिसाब किताब किया जाता है, ड्यू राशि की कैलकुलेशन जो हम करते हैं, वो मृत साझेदार के उत्तराधिकारी के सामने करनी होती है। चौथा डिफरेंस जो है वो ये है कि जो हमने अभी तक जो हम देखते आए हैं कि जो देय राशि की गणना है, अगर निवृत्ति की कंडीशन है तो देय राशि की गणना निवृत्त साझेदार को दी जा, की जाती है, दे दी जाती है। और जो मृत साझेदार वाली अगर बात आती है तो यहाँ पर मृत साझेदार को देय राशि की गणना संलेख में जो जिसने जिसको उसने उत्तराधिकारी अपना माना है उसको उत्तराधिकारी को उस राशि का भुगतान कर दिया जाता है। तो हालांकि मैक्सिमम जो कैलकुलेशन है वो निवृत्ति और मृत्यु की दशा में हम एक ही रखते हैं, लेकिन फिर भी कई बार पैसा के लेन देन करने के लिए कैलकुलेशन में थोड़ा सा फर्क यहाँ पर निवृत्ति और मृत्यु में आ जाता है। इसके बाद अगर हम देखें मृत साझेदार को देय राशि की गणना, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि लगभग जैसी कैलकुलेशन हमने निवृत्ति के समय की थी वैसी ही कैलकुलेशन हमको मृत साझेदार को देय राशि की गणना के लिए भी करनी है। लेकिन एक चीज़ यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि अगर हम भारतीय साझेदारी अधिनियम की धारा सैंतीस को देखें तो मृत साझेदार के उत्तराधिकारी को जो देय राशि का भुगतान करना है, अगर उस राशि का भुगतान न किया गया तो जितनी राशि अगर मान लीजिए कुछ ड्यू रह जाती है तो यहाँ पर एक नियम यह आ जाता है कि उस ड्यू राशि पे छः प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से वो जो उसका उत्तराधिकारी है वो ब्याज प्राप्त करने का हकदार होगा। यहाँ पे ये नई चीज़ जो है वो जुड़ जाती है। अब अगला जो हम देखते हैं यहाँ पर देखते हैं लाभ की गणना। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है कि लाभ की गणना कैसे की जाए फर्म की। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब मृत साझेदार के को देय राशि में मतलब लाभ का जो हिस्सा रहता है उसकी गणना करनी है तो साझेदार की मृत्यु की तिथि तक, मतलब जब से फर्म ने अपना खाता स्टार्ट किया वित्तीय वर्ष के अनुसार और जब किसी साझेदार की मृत्यु हुई तो मृत्यु की तिथि तक फर्म में कितना लाभ हुआ और उस लाभ में जो मृत साझेदार है उसका हिस्सा क्या था, इसकी कैलकुलेशन हमको यहाँ पर करनी होती है। अब इस कैलकुलेशन को भी हम अलग-अलग सूत्रों के आधार पर करते हैं। पहला हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर हमको समय के आधार पर इसकी कैलकुलेशन करनी है, दो विधियों को हम यहाँ पे ध्यान में रखते हैं। समय के आधार पर अगर हमको कैलकुलेशन करनी है तो यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाते हैं फर्म की मृत्यु तिथि तक का अनुमानित लाभ ज्ञात करने के लिए। फर्म की मृत्यु तिथि का तक का अनुमानित लाभ बराबर गत चिट्ठे से मृत्यु तक के दिनों की संख्या गुणित विगत वर्षों का औसत लाभ और बटे 365, क्योंकि वित्तीय वर्ष एक वर्ष का होता है तो 365 से हम इसको डिवाइड कर देते हैं। दूसरा हम इसी के अंतर्गत देखते हैं, इसी विधि के अंतर्गत कि मृतक साझेदार के लाभ का हिस्सा। अब इस पूरे फर्म के लाभ में से मृतक साझेदार के लाभ का हिस्सा कितना है, इसकी कैलकुलेशन की जाती है। मृतक साझेदार के हिस्से के लाभ का भाग निकालने के लिए जो हम फॉर्मूला यूज करेंगे उसके लिए हम मृतक साझेदार के लाभ का हिस्सा बराबर फर्म का अनुमानित लाभ जो इसके पहले हमने कैलकुलेट किया उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे मृतक साझेदार के हिस्से से, और इस तरह से हम ये ज्ञात कर लेंगे कि अब तक का यानी मृत्यु की तिथि का फर्म का जो कुल लाभ है उस कुल लाभ में मृतक जो साझेदार है उसका हिस्सा कितना है। दूसरा यहाँ पर जब हम बिक्री के आधार पर कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पर हम जिस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे उसमें हम देखेंगे कि फर्म का अनुमानित लाभ बराबर गत वर्ष का लाभ गुणित गत चिट्ठे से मृत्यु की तिथि तक की बिक्री की राशि और बटे गत वर्ष की जो बिक्री थी, इसके आधार पर हम गत वर्ष का अनुमानित लाभ निकालेंगे और फिर इसके आधार पर हम जो लाभ में साझेदार का, मृतक साझेदार का जो हिस्सा है उसकी हम कैलकुलेशन कर लेंगे। आइए कुछ इस तरह के कैलकुलेशंस पर आधारित प्रश्न देखते हैं ताकि इसको हम और अच्छे से समझ सकें।
31 मार्च 2007 को यहाँ पर प्रतीक, रॉकी और कुशल का चिट्ठा दिया गया है। इस चिट्ठे में हम देखते हैं कि लेनदार 16,000 के, इस चिट्ठे में हम देखते हैं कि क्रेडिटर लेनदार जो है 16,000 के हैं। यहाँ पर सामान्य संचय यानी जनरल रिजर्व 16,000 का है। कैपिटल दी गई है पार्टनर्स की, प्रतीक की है थर्टी थाउजेंड, रॉकी की ट्वेंटी थाउजेंड और कुशाल की ट्वेंटी थाउजेंड। प्राप्य बिल दिया गया है संपत्ति में sixteen thousand, furniture twenty two thousand six hundred, stock twenty thousand four hundred, debtors दिए गए हैं, देनदार दिए गए हैं ट्वेंटी टू थाउजेंड के, बैंक बैलेंस है एटीन थाउजेंड का और कैश यानी कि रोकड़ है थ्री थाउजेंड की। टोटल हम देख रहे हैं बैलेंस शीट का वन लाख टू थाउजेंड आता है। यहाँ पर जब हम एडजस्टमेंट देखते हैं तो हमें पता चलता है कि रॉकी की मृत्यु हो गई, 30 जून 2007 को रॉकी की मृत्यु हो गई। साझेदारी संलेख जो बनाया गया था उसमें जो उत्तराधिकारी उसने दर्शाया था उसके अनुसार जो मृत साझेदार का उत्तराधिकारी है उसको क्या क्या मिलेगा, उसे साझेदार के पूंजी खाते का शेष, पूंजी पर पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से ब्याज, गत तीन वर्ष के औसत लाभ के दुगने के आधार पर ख्याति में भाग और गत वर्ष के लाभ के आधार पर गत वित्तीय वर्ष की समाप्ति से मृत्यु तिथि तक के लाभ में भाग। इतनी राशि हमको उसके, उसको देनी है। थर्टी फ़र्स्ट मार्च 2005, 2006 और 2007 को समाप्त वर्ष के लिए जो लाभ है वो 12,000, 16,000 और 14,000 दिया गया है। यहाँ पर सबसे पहले अगर हम कैलकुलेशन की बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ वर्किंग नोट बना लेंगे क्योंकि इससे हमको ये पता चल जाएगा कि वास्तव में उनको ख्याति के रूप में कितनी राशि देनी है। तो जब हम वर्किंग नोट बनाते हैं सबसे पहले हम ख्याति में रॉकी जो मृत साझेदार है उसका हिस्सा निकाल लेंगे। सबसे पहले हम फर्म के गुडविल कैलकुलेट करते हैं, जो कि प्रश्न में हमने देखा कि 12,000, 16,000 और 14,000 था। तो 12,000 plus 16,000 plus 14,000 upon three और क्योंकि यहाँ पर दिया गया है कि गत तीन वर्षों के औसत लाभ के दुगने के आधार पर हमको ख्याति की कैलकुलेशन करनी है तो इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो कुल मिलाकर हमको फर्म की जो गुडविल है वो 28,000 हम यहाँ पर ज्ञात कर लेंगे। अब अगला हमारा स्टेप होगा कि ये जो 28,000 है ये तो फर्म की टोटल गुडविल है तो इसमें से जो मृत साझेदार है उसका हिस्सा क्या होगा? तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जो मृत साझेदार है यानी कि रॉकी उसका जो फर्म में हिस्सा है दो बटे सात क्योंकि यहाँ पर प्रश्न में स्पष्ट रूप से दिया गया है कि लाभ का जो विभाजन है वो पूंजी के अनुपात में किया जाना है। और अगर हम पूंजी का अनुपात निकालें तो हम देखते हैं कि प्रतीक, रॉकी और कुशल की जो पूंजी थी वो थी थर्टी थाउज़ेंड, ट्वेंटी थाउज़ेंड और ट्वेंटी थाउज़ेंड। इसके आधार पर जब हम अनुपात निकालते हैं तो हमारा जो अनुपात आता है वो आता है तीन अनुपात दो अनुपात दो। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि रॉकी का जो अनुपात था वो है दो बटे सात। तो ये जो ट्वेंटी एट थाउज़ेंड की टोटल गुडविल थी इसमें हम रॉकी के हिस्से को अलग कर देते हैं, यानी twenty eight thousand into two upon seven करते हैं तो रॉकी के हिस्से की जो गुडविल थी वो एट थाउज़ेंड हमको यहाँ पर मिल जाती है। अब दूसरी एक बात हम यहाँ पर देखते हैं कि प्रॉफिट का जो हिस्सा था, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि प्रॉफिट का हिस्सा भी उसको चाहिए चाहिए है। द जो पॉइंट आप देखते हैं कि गत वर्ष के लाभ के आधार पर गत वित्तीय वर्ष की समाप्ति से मृत्यु तिथि का तक का जो लाभ का हिस्सा है, जो इसके पहले हमने कैलकुलेशन में वीडियो में देखा था, उसके आधार पर हम लाभ का हिस्सा निकाल लेते हैं। तो इसमें हम फॉर्मूला लगाते हैं गत वर्ष का लाभ और इसको मल्टीप्लाई करते हैं मृत्यु की तिथि तक के जो दिन है, और फिर हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं पार्टनर का जो शेयर है, जो मृत साझेदार है उसका जो हिस्सा है उससे हम फिर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पिछले साल का जो प्रॉफिट था वो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि चौदह हजार रुपये का प्रॉफिट था फर्म का, और उसमें अगर हम उसकी मृत्यु की तिथि देखते हैं तो यहाँ पर क्योंकि फर्म 31 मार्च को बंद होती है और रॉकी की मृत्यु हुई है 30 जून को तो अप्रैल, मई और जून तीन महीने को हम काउंट करते हैं तो ये मल्टीप्लाइड बाई थ्री हम यहाँ पर करेंगे और उसके बाद हम गुणा करेंगे उसको जो रॉकी का जो हिस्सा था, जैसे अभी हमने देखा दो बटे सात था, और फिर हम क्योंकि तीन महीने की यहाँ पर हम कैलकुलेशन किए हैं तो इसको हम तीन बटे बारह लिखेंगे और रॉकी का इसमें हिस्सा था दो बटे सात। तो इस तरह से हम fourteen thousand into three upon twelve into two upon seven calculate करेंगे तो वन थाउज़ेंड जो है वो हमको लाभ में मृत साझेदार का हिस्सा प्राप्त हो जाएगा। अब क्योंकि यहाँ पर हमको गेनिंग रेशियो की भी ज़रूरत पड़ेगी तो गेनिंग रेशियो के लिए हम ये कह सकते हैं कि ये जो गेनिंग रेशियो है वो जो पहले का जो रेशियो है उसी के अनुपात में रहेगा, क्योंकि नया किसी प्रकार की नई इंफॉर्मेशन यहाँ पर नहीं दी गई है। तो हम देखते हैं कि जो इनका पुराना अनुपात था वो है तीन अनुपात दो अनुपात दो। अब इसमें से अगर हम रॉकी का हिस्सा यानी कि दो को गायब कर दें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि तीन अनुपात दो इनका जो होता है वो गेनिंग रेशियो यहाँ पर हो जाता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो बचे हुए जो पार्टनर हैं उनमें ये जो हमने गुडविल कैलकुलेट की है उसको हमको कैसे समायोजित करना है। अभी पिछले क्वेश्चन में जैसे हम समायोजित करते आए हैं बिल्कुल उसी तरह से हम इसको करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रतीक का जो हिस्सा है वो तीन बटे पांच हो जाता है, क्योंकि हमने यहाँ पे नया जो रेशियो निकाल लिया है थ्री टू टू, तीन अनुपात दो, इसके हिसाब से प्रतीक का जो हिस्सा है वो तीन बटे पांच है और कुशाल का जो हिस्सा है वो दो बटे पांच है। तो आठ हजार रुपए जो ख्याति की राशि थी रॉकी के हिस्से की, उसको हम प्रतीक को तीन बटे पांच और कुशाल को दो बटे पांच दे देंगे, यानी प्रतीक को मिलेगी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड और कुशाल का जो हिस्सा होगा वो होगा थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। पांचवी जो हमारी यहाँ पर कैलकुलेशन होगी वो होगी जो एक पॉइंट यहाँ पर दिया गया है कि पूंजी पर उसको ब्याज मिलना है पांच परसेंट प्रति वर्ष की दर से। तो क्योंकि वो फर्म में तीन महीने ही था जीवित था, हमने देखा थर्टी फर्स्ट मार्च को फर्म क्लोज होती है और जून थर्टी को उसकी मृत्यु हो गई रॉकी की, तो वो अप्रैल मई और जून तीन महीने ही फर्म में था, तो हम केवल यहाँ पर तीन महीने का जो पूंजी पर ब्याज होगा वो हमको यहाँ पर देय होगा। तो हम इसके हिस्से की पूंजी देखते हैं यहाँ पर कि बीस हजार रुपए इसके हिस्से की पूंजी है और पांच महीने का इस पर अगर हम और तीन महीने का इस पर हम पांच प्रतिशत की दर से अगर ब्याज निकालते हैं तो हमारी कैलकुलेशन के हिसाब से इसको दो सौ पचास रुपए जो है वो पूंजी पर ब्याज देना होगा। तो इस तरह से हमने कैलकुलेशन पूरी कर ली। अब हम इसकी जनरल एंट्री पास कर देंगे। तो फर्स्ट जनरल एंट्री जो हम पास करेंगे वो हम देखते हैं कि ये एंट्री होगी हमारी, उसको हम जिस जिस राशि का यहाँ पर भुगतान कर रहे हैं, यानी कि पूंजी पर ब्याज खाता डेबिट, लाभ हानि खाता डेबिट, सामान्य संचय खाता डेबिट और रॉकी के पूंजी खाता से। तो यहाँ हम देखते हैं कि पूंजी पर ब्याज जो था वो 250 है और लाभ हानि जो हमने सेकंड कैलकुलेशन की थी वहाँ पर हमने लाभ हानि में उसका हिस्सा कैलकुलेट किया था 1000 और सामान्य संचिति जो यहाँ पर प्रश्न में दी गई है 16000 उस 16000 में अगर हम उसका हिस्सा यानी कि दो बटे पाँच दो बटे सात करते हैं अगर सोलह हज़ार का तो ये जो हमको चार हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपए की अमाउंट है वो मिल जाएगी और टोटल इसकी जो अमाउंट होगी, जो उसके पूंजी खाते में क्रेडिट होगी, वो होगी पाँच हज़ार आठ सौ इक्कीस। सेकेंड जनरल एंट्री जो हम पास करेंगे, वो होगी इसका जो गुडविल का शेयर है वो डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री होगी, यानी शेष साझेदारों का पूंजी खाता डेबिट, मृत साझेदार के पूंजी खाता से, इस हिसाब से हम यहाँ पर एंट्री करेंगे, प्रतीक का पूंजी खाता डेबिट, कुशाल का पूंजी खाता डेबिट, रॉकी के पूंजी खाता से। तो हमने क्योंकि यहाँ पर जो फोर्थ कैलकुलेशन की है, उसको उसको हम देखेंगे। फोर्थ कैलकुलेशन के हिसाब से प्रतीक के हिस्से में आता है फोर्टी एट हंड्रेड और कुशाल के हिस्से में आता है थ्री थाउज़ेंड टू हंड्रेड और ये टोटल हो जाता है एट थाउज़ेंड। थर्ड हम इसकी जो जनरल एंट्री पास करेंगे, वो हम देखेंगे कि इसके हिस्से में जब हमने कैपिटल अकाउंट जब हम बना रहे हैं तो वहाँ पर इसके हिस्से की कौन सी राशि आती है? तो वहाँ पर जो हम राशि देखेंगे, उसके आधार पर हम यहाँ पर अमाउंट की पोस्टिंग करेंगे। फ़िलहाल यहाँ पर हम जनरल एंट्री लिखेंगे, रॉकी का पूंजी खाता डेबिट और रॉकी के रॉकी के उत्तराधिकारी को क्योंकि हमको ये राशि देनी होगी तो यहाँ पर हम जो जनरल एंट्री यहाँ पर पास करेंगे, इसकी जो अमाउंट होगी उसके पहले हमको रॉकी का कैपिटल अकाउंट बनाना है, क्योंकि हमने देखा था अभी जब हम इसका वीडियो देख रहे थे कि मृत साझेदार की दशा में हमको इसको अलग से इसका पूंजी खाता बनाना होता है तो जो भी राशि हमको इसको देनी है वो सारी हम इसके क्रेडिट साइड में लिखते जाएँगे। तो आइए इसका पूंजी खाता बनाकर देखते हैं कि कितनी राशि इसको दिए हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्रेडिट साइड में जो ट्वेंटी थाउज़ेंड का उसका कैपिटल का बैलेंस ऑलरेडी था, उसकी हमने एंट्री की। फिर हमने कैलकुलेट किया था यहाँ पर जो थ्री मंथ का इसका इंटरेस्ट था कैपिटल पे पूंजी पे ब्याज था, ये 250 हमने लिख लिया। उसके बाद हमने कैलकुलेट की थी सेकंड नंबर पे प्रॉफिट एंड लॉस में इसका जो हिस्सा था 1000 उसकी हमने एंट्री कर ली। फिर हमने देखा कि जनरल रिजर्व जो था हमने, मैंने आपको बताया था कि 16,000 का जो जनरल रिजर्व था उसमें हम इसका हिस्सा निकाल लेंगे 16,000 इंटू टू अपॉन सेवन करके, तो ये 4,571 ये अमाउंट इसको दे दी जाएगी। और उसके बाद जब ख्याति का बंटवारा हम करेंगे तो ख्याति के लिए प्रतीक और कुशाल के हिस्से से 48,000 4800 प्रतीक के हिस्से से और कुशाल के हिस्से से यानी कुशाल के कैपिटल से 3200 इसको प्राप्त होगा। तो कुल मिलाकर इसको जो देय राशि है, रॉकी को जो मृत साझेदार है, इसके उत्तराधिकारी को जो देय राशि है वो हो जाती है thirty three thousand eight hundred twenty one, जो कि इसके कैपिटल अकाउंट में पूरी की पूरी डेबिट साइड में उत्तराधिकारी खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगी। और इसी राशि को हम अपने जनरल एंट्री में यहाँ पर जब हमने जनरल एंट्री पोस्टिंग की है, रॉकी का पूंजी खाता डेबिट, रॉकी के उत्तराधिकारी खाता से तो thirty three thousand eight hundred twenty one की एंट्री हम यहाँ पर करेंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मृत साझेदार की दशा में हालाँकि कैलकुलेशन में कोई परिवर्तन नहीं आता है, लेकिन डिपेंड करता है क्वेश्चन में कि किन किन चीज़ों को देय माना गया है साझेदारी संलेख के अनुसार। तो जिन जिन चीज़ों जिन जिन राशियों को हमको मृत साझे, मृत उत्तराधिकारी, मृत साझेदार के उत्तराधिकारी को देनी है, उसकी सेपरेट सेपरेट कैलकुलेशन हमको यहाँ पर, उसकी सेपरेट कैलकुलेशन हमको वर्किंग नोट के थ्रू यहाँ पर दिखानी पड़ेगी। अमित बालन और चंदर एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे छह के अनुपात में साझेदार हैं। चंदर एक अप्रैल 2014 को अवकाश ग्रहण करता है और उसका चिट्ठा यहाँ पर दिया गया है, जिनमें कुछ दायित्वों और संपत्तियों का विवरण दिया गया है। समायोजन दिए गए हैं, जिसमें ख्याति का मूल्यांकन सत्ताईस हज़ार रुपए पर किया गया है, मशीन पर 10 प्रतिशत मूल्यह्रास लगाया गया है और पेटेंट के मूल्य में 10 प्रतिशत कमी की गई है। प्रोविडेंट फंड के बारे में जानकारी दी गई है कि उसका अनुमानित मूल्य चौबीस सौ रुपए है। और एक जो महत्वपूर्ण बात यहाँ पर दी गई है वो चंदर का विनियोग पंद्रह हजार आठ सौ रुपए यहाँ पर दिया गया है कि चंदर ने जो यहाँ पर बैलेंस शीट में विनियोग दिखाया गया है दस हजार रुपए का, उसे उसने पंद्रह हजार आठ सौ रुपए में लिया है। यहाँ हमें अमित और बालन ने पूंजी चालू खाता खोलकर पूंजी पूंजी के अनुपात में उसे समायोजित किया है। तो क्योंकि ये समायोजन वाला प्रश्न है, इसलिए सबसे पहले हमको यहाँ पर पुनर्मूल्यांकन खाता का निर्माण करना है और जब हम पूंजी खाते का निर्माण करेंगे पुनर्मूल्यांकन खाते के बैलेंस के आधार पर, तो वहाँ पर हम देखेंगे कि पूंजी के अनुपात में समायोजन किस प्रकार किया जाता है। तो सबसे पहला हमारा जो पुनर्मूल्यांकन का पॉइंट है वो हम देखते हैं कि मशीन पर 10 प्रतिशत का ह्रास लगाया गया है। यहाँ हम पुरानी बैलेंस शीट में देख रहे हैं कि मशीन जो थी वो 48,000 की थी। अगर हम उसको 10% डेप्रिसिएट कर दें, घटा दें, तो 4800 उस पर कटौती हुई है, डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ है। अब क्योंकि मशीन पर डेप्रिसिएशन चार्ज कर रहे हैं, ये एक प्रकार का लॉस है और लॉस है इसलिए हम इसको पुनर्मूल्यांकन खाते के डेबिट साइड में लिखेंगे अड़तालीस सौ रुपए की राशि से। तो सबसे पहले हम पुनर्मूल्यांकन खाते के डेबिट में लिखेंगे मशीनरी खाता से अड़तालीस सौ रुपए। अगला एडजस्टमेंट हम देखते हैं कि प्रोविडेंट फंड जो है उसका अनुमानित अनुमानित मूल्य चौबीस सौ रुपए कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रोविडेंट फंड जो एक प्रकार की लायबिलिटी है, दायित्व है, वो बैलेंस शीट में तीन हजार रुपए पर दर्शाया गया है। अब तीन हजार रुपए के मूल्य को घटाकर जब हम चौबीस सौ करते हैं, यानी कि दायित्व का मूल्य घट रहा है, और अगर दायित्व का मूल्य घटता है तो हमारे लिए एक प्रकार का लाभ है।
कितने का लाभ हुआ है? तीन हज़ार रुपए का जो प्रोविडेंट फंड था वो घटकर चौबीस सौ हो गया, यानी कि छह सौ रुपए का हमको लाभ हुआ है। और क्योंकि ये लाभ है इसलिए हम इसे पुनर्मूल्यांकन खाते के क्रेडिट साइड में तीन हज़ार माइनस चौबीस सौ छह सौ रुपए से प्रदर्शित करेंगे। तीसरा नेक्स्ट एडजस्टमेंट जब हम देखते हैं तो हमने यहाँ पर देखा कि विनियोग जो है वो पंद्रह हज़ार आठ सौ रुपए में चंदर ने लिए हैं। अब क्योंकि बैलेंस शीट में हम देख रहे हैं कि विनियोग दस हज़ार का था और चंदर ने इसे पंद्रह हज़ार आठ सौ रुपए में खरीद लिया, यानी कि दस हज़ार माइनस पंद्रह हज़ार आठ सौ, यानी पाँच हज़ार आठ सौ रुपए का यहाँ हमको लाभ प्रॉफिट हो रहा है फर्म को। तो क्योंकि ये फर्म का लाभ है इसलिए हम इसे पुनर्मूल्यांकन खाते के डेबिट साइड में इन्वेस्टमेंट या विनियोग खाता को लिखेंगे और केवल पाँच हज़ार आठ सौ रुपए की राशि लिखेंगे। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर पेटेंट के बारे में जो जानकारी दी गई है, पेटेंट का मूल्य 20 प्रतिशत से हमको कम करना है। अब क्योंकि पेटेंट 5000 है और एक प्रकार की संपत्ति है, संपत्ति का मूल्य अगर हम कम करेंगे तो हमें हानि होगी और अगर हानि होती है तो उसे हम पुनर्मूल्यांकन खाते के डेबिट साइड में लिखते हैं। तो 5000 मूल्य का जो पेटेंट है, क्योंकि यहाँ पर हानि हो रही है तो 5000 का 20 परसेंट एक हजार रुपया निकाल कर हम डेबिट साइड में लिखेंगे पेटेंट खाता से। इस प्रकार पेटेंट का मूल्य हमने 1000 डेबिट साइड में लिख दिया। अब संपत्ति या दायित्वों के पुनर्मूल्यांकन से संबंधित कोई भी समायोजन प्रश्न में दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए हम पुनर्मूल्यांकन खाते को यहीं पर क्लोज कर देंगे, बंद कर देंगे। उसके लिए हम इसके डेबिट और क्रेडिट का बैलेंस निकाल लेंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि पुनर्मूल्यांकन खाते का जो क्रेडिट टोटल है वो है 6400 और जो डेबिट टोटल है उसे हम माइनस करेंगे 6400 में से, तो 4800 और 1000 माइनस करने के बाद हमको 600 का जो क्रेडिट बैलेंस है वो यहाँ पर प्राप्त होता है, जिसे हम अमित, बालन और चंदर में जो इनका पुराना अनुपात प्रश्न में दिया गया है one upon two, one upon three and one upon six में यहाँ पर हम डिवाइड कर देंगे। इस प्रकार अमित को, अमित के हिस्से में 300 और बालन के हिस्से में 200 और चंदर के हिस्से में 100 रुपए की राशि आएगी। इस तरह से पुनर्मूल्यांकन खाता हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम जब साझेदारों का पूंजी खाता बनाएँगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख रहे हैं कि प्रश्न में जो बैलेंस शीट दी गई है उसमें जो बैलेंस है सबसे पहले हम उसकी एंट्री कर लेंगे। शेष लाया गया 40,000, 36,500 और 20,000।
एक जो नई और महत्वपूर्ण चीज़ इस बैलेंस शीट में हमें दिख रही है, वो है जनरल जनरल रिजर्व, जो हम चिट्ठे के लाइबिलिटी साइड में देख रहे हैं। ये इसकी कुल राशि नौ हज़ार रुपए है। इस नौ हज़ार रुपए की राशि को, क्योंकि यहाँ पर एक साझेदार रिटायर हो रहा है, अभी हमको इसको क्लोज करना है, बंद करना है और नए सिरे से फिर हम कैलकुलेशन करेंगे। ये देखना है कि जो रिटायर होने वाला साझेदार है उसको कितनी राशि का भुगतान किया जाएगा। तो क्योंकि इस पुरानी बैलेंस शीट में जो रिजर्व है उसमें उस रिटायर होने वाले साझेदार का हिस्सा भी शामिल है, तो यहाँ पर हम जो इनका पुराना अनुपात दिया गया है एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे छह, उसमें हम इस नौ हजार रुपए की राशि को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो अमित को प्राप्त होगी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, बालन को थ्री थाउजेंड और चंदर को वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, जिसे हम क्रेडिट साइड में यहाँ पे लिख देंगे सामान्य संचय खाता हो। तीसरी जो हम एंट्री यहाँ पर करेंगे पूंजी खाते में, वहाँ पर हम देखते हैं कि जब हमने पुनर्मूल्यांकन खाता बनाया था तो वहाँ पर जो क्रेडिट बैलेंस आया था, शेष जो आया था, वो अमित के हिस्से में 300, बालन के हिस्से में 200 और चंद्र के हिस्से में 100 आया था। अब हमने एक पॉइंट देखा था जो मैंने वहाँ पर कहा था कि एक महत्वपूर्ण और नया पॉइंट है, वो है इन्वेस्टमेंट का। यहाँ पर हमने देखा था कि चंदर जो है वो ख्याति, वो विनियोग को 15,800 में ले लेता है। तो क्योंकि चंदर ने उस विनियोग को क्रय किया है, खरीदा है, तो यहाँ पर जो जनरल एंट्री पास होगी वो होगी चंदर का पूंजी खाता डेबिट विनियोग खाता से। तो इस जनरल एंट्री के आधार पर जब हम पूंजी खाता में पोस्टिंग करेंगे तो हम पूंजी खाते के डेबिट साइड में चंदर के हिस्से में विनियोग खाता से इस प्रकार की प्रविष्टि करेंगे और चंदर के हिस्से में पंद्रह हजार आठ सौ रुपए से एंट्री करेंगे। अब क्योंकि पूंजी खाता में लिखने के लिए किसी प्रकार की कोई प्रविष्टि शेष नहीं है, तो अब हम चलते हैं ख्याति पे। ख्याति के बारे में हम यहाँ देख रहे हैं कि फर्म की कुल ख्याति जो है उसका मूल्यांकन सत्ताईस हजार रुपए पर किया गया है। रिटायर होने वाला साझेदार जो है वो चंदर है। तो देखते हैं कि इस सत्ताईस हजार रुपए में चंदर का क्या हिस्सा है। चंदर का हिस्सा निकालने के लिए हम सत्ताईस हजार रुपए के अमाउंट को जो चंदर का अनुपात है एक बटे छह करेंगे, सत्ताईस हजार इंटू एक बटे छह, तो हम देखते हैं कि चंदर का जो हिस्सा आता है वो आता है पैंतालीस सौ, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब पिछले कुछ प्रश्नों में भी हमने देखा कि जब निवृत्त होने वाले साझेदार के हिस्से की ख्याति को हम कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद हम जो जनरल एंट्री पास करते हैं, जो शेष साझेदार हैं उनमें ये राशि डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, तो वहाँ पर हम जनरल एंट्री पास करते हैं शेष साझेदारों का पूंजी खाता डेबिट निवृत्त होने वाले साझेदार के पूंजी खाता से।
अब क्योंकि इसकी कॉन्ट्रा एंट्री होगी, विपरीत प्रविष्टि होगी, क्योंकि शेष साझेदारों का पूंजी खाता भी है और निवृत्त होने वाले साझेदार का पूंजी खाता भी यही है, तो इस प्रकार हम अपनी जनरल एंट्री के आधार पर डेबिट साइड में लिखेंगे चंदर के पूंजी खाता से और पैंतालीस सौ रुपए की जो राशि है उसे हम जो इनका पुराना अनुपात है एक बटे दो, एक बटे तीन में बांटकर लिख लेंगे, जो कि अमित के हिस्से में सत्ताईस सौ और बालन के हिस्से में अठारह सौ रुपए आएगी। इसकी विपरीत प्रविष्टि भी हम यहीं पे कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर जो प्रविष्टि हुई है, हमारी जनरल एंट्री हुई है, वो है अमित का पूंजी खाता डेबिट, बालन का पूंजी खाता डेबिट, चंदर के पूंजी खाता से। तो हम चंदर के पूंजी खाते के क्रेडिट साइड में लिखेंगे अमित के पूंजी खाता को 2700, और क्योंकि वो चंदर में है तो चंदर के अकाउंट में उसको डालेंगे और उसके बाद हम एंट्री पास करेंगे बाला के पूंजी खाता को और 1800 की इसकी जो अमाउंट है वो हम यहाँ पर चंदर के हिस्से में लिख देंगे। तो इस प्रकार ये जो ख्याति की जो कॉन्ट्रा एंट्री थी वो हमने यहाँ पर पास कर ली है। अब हमको इस अकाउंट को क्लोज करना है क्योंकि कैपिटल या पूंजी से रिलेटेड रिलेटेड कोई भी एंट्री यहाँ पर हमको दिखाई नहीं दे रही है। अब हम सबसे पहले अमित के हिस्से की जो क्रेडिट अमाउंट है उसे कैलकुलेट करते हैं। तो अमित के हिस्से की जो पूंजी खाते की क्रेडिट साइड के अमाउंट है उसे हम देख रहे हैं कि वो 40,000 प्लस 4,500 प्लस 300 अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो ये टोटल 44,800 कैलकुलेट होती है। और इसमें से अगर हम डेबिट बैलेंस यानी कि 2700 माइनस कर देते हैं तो हमको जो अमाउंट मिलेगी वो आएगी 42,100। सेम वैसे ही बालन के हिस्से की कैलकुलेशन करते हैं। बालन के हिस्से के क्रेडिट साइड के जो अमाउंट है टोटल वो है 36,500 प्लस 3,000 प्लस 200 यानी कि टोटल 39,700। और इसमें से अगर हम डेबिट का टोटल यानी 1800 माइनस कर देते हैं तो हमको जो बैलेंस मिलेगा वो मिलेगा 37,900। अब अगर हम इन दोनों के टोटल कैपिटल कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि ये समायोजन वाला प्रश्न है, पूंजी के अनुपात में हमको यहाँ पर समायोजन करना है, तो यहाँ पर हमारी कैलकुलेशन एडजस्टमेंट वाली थोड़ी सी अलग हो रही है जिस पे आपको ध्यान देना है। तो क्योंकि चंदर रिटायर हो गया है और यहाँ पर अमित और बालन की टोटल जो कैपिटल है वो 80,000 आ रही है। अब अगर हम अमित की नई कैपिटल कैलकुलेट करें तो इस टोटल 80,000 में अमित की जो कैपिटल होगी वो होगी 80,000 का 3.5 और बालन की जो न्यू कैपिटल होगी वो होगी 80,000 का 2.5।
ये जो नया अनुपात है थ्री अपॉइंट फाइव और टू अपॉइंट फाइव, इसकी कैलकुलेशन करने के लिए हम इनके पुराने अनुपात के हर को पहले इक्वल कर लेंगे, जैसे कि वन अपॉइंट टू और वन अपॉइंट थ्री इनका अनुपात था चंदर के निकल जाने के बाद। अब ये जो पूंजी की कुल राशि प्राप्त हुई है उसे हम अमित बालन दोनों के हिस्से में बांटने के लिए सबसे पहले हमारा जो पुराना लाभ हानि अनुपात है हम उसको समायोजित कर लेंगे, व्यवस्थित कर लेंगे। तो हम देखते हैं कि अमित, बालन और चंदर का जो अनुपात था वो था एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे छह। तो क्योंकि तीनों के हर को हमको बराबर करना है, उसके बाद हम उसको अनुपातिक रूप से लिख पाएंगे। क्योंकि यहाँ पर चंदर जो है वो रिटायर हो रहा है तो उसके अनुपात को हमको बराबर करके अलग कर देना है। तो यहाँ पर हम एक बटे दो के अंश को, हर को हमको छह लाने के लिए हम हर को तीन से गुणा करेंगे तो हमको अंश को भी छह से गुणा करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा तीन बटे छह। दूसरे स्टेप में जब हमको एक बटे तीन को का जो हर है तीन, उसको छह बनाना है तो हम हर को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको अंश को भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा चार बटे छह। और ऑलरेडी जो चंदर है रिटायर होने वाला साझेदार, उसका जो अनुपात था वो एक बटे छह है। इस प्रकार हम देखते हैं कि अब इनका जो अनुपात है वो हो जाता है तीन अनुपात दो। तो इसके आधार पर तीन अनुपात दो अनुपात एक के आधार पर जब हम चंदर के हिस्से को गायब कर दें क्योंकि वो रिटायर हो चुका है, तो ये जो हमारा पुराना अनुपात बचता है वो हो जाता है तीन अनुपात दो। अब यहाँ पर हमने जो अस्सी हजार रुपए की राशि प्राप्त की है टोटल कैपिटल, उसको हम तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच जो कि हमने अनुपात अभी कैलकुलेट किया है उस पर हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो अमित को जो नई कैपिटल है वो फोर्टी एट थाउजेंड प्राप्त होगी और बालन को जो है थर्टी टू थाउजेंड प्राप्त होगी, जिसे हम उसके पूंजी खाते के डेबिट साइड में लिख देंगे क्योंकि उनको प्राप्त हो रही है तो हम जनरल एंट्रीज की पास करेंगे। अमित का पूंजी खाता डेबिट, बालन का पूंजी खाता डेबिट, और क्योंकि ये उनका बैलेंस बचना है, पूंजी का उनका बैलेंस बचना है तो शेष ले गया। इस तरह से हम उसकी प्रविष्टि यहाँ पर करेंगे। अमित के हिस्से में फोर्टी एट थाउजेंड और बालन के हिस्से में थर्टी टू थाउजेंड से। अब जब हम बालन के हिस्से के जब हम कैलकुलेशन करते हैं, यहाँ पर अगर हम देखें तो चंदर के हिस्से का जो डेबिट टोटल है वो क्रेडिट के बराबर आ गया और अमित के हिस्से का जो डेबिट टोटल है वो भी क्रेडिट के बराबर आ गया, लेकिन बालन के हिस्से में डेबिट और क्रेडिट टोटल में अभी भी 5900 का डिफरेंस है, तो उसे हम बालन को दे देंगे 5900। ये हमने कैलकुलेट कैसे किया कि जो डेबिट इसका टोटल था वो है वो है 37,900। अब हम देख रहे हैं कि अमित के हिस्से की जो कैपिटल अभी हमने ज्ञात की है वो है अड़तालीस हजार, लेकिन पहले की जो हम उसकी कैपिटल हमने ज्ञात की थी वो थी forty two thousand one की। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 5900 की डेफिशिएंसी उसके कैपिटल अकाउंट में आ रही है, जिसे हम अमित खाते के, अमित के खाते के कैपिटल खाते अकाउंट के क्रेडिट साइड में कैश लिखकर उसे हम उसकी एंट्री हम पास करेंगे 5900 से। वैसे ही अगर हम बालन के हिस्से का बैलेंस देखें तो अभी जो हमको कैपिटल यहाँ पर प्राप्त हुई थी वो थी 37,900, लेकिन एडजस्टमेंट हमने कैपिटल यहाँ पर जो किया वो थी 32,000 की। तो यहाँ पर बालन के हिस्से में भी जो एक्सेस कैपिटल आ रही है, हालाँकि होनी चाहिए थी 32,000, लेकिन है यहाँ पर 37,900। जो एक्सेस अमाउंट जो आ रही है उसके हिस्से की वो हम उसको वापस कर देंगे, बालन को दे देंगे। तो 5,900 से डेबिट साइड में हम उसकी पोस्टिंग करेंगे, क्योंकि हम बालन को वापस कर रहे हैं, एक्सेस अमाउंट है वापस कर रहे हैं, तो इसलिए हम एंट्री करेंगे बालन डेबिट टू कैश। तो यहाँ पर हम बालन के अकाउंट के डेबिट में लिखे टू कैश, और जो अमित का हिस्सा है वहां पे क्योंकि डिफिशियंसी है, अमित 5900 और लाएगा फॉर्म में, इसलिए यहाँ पर हमने एंट्री पास की थी cash account debit to Amit, इसलिए हमने अमित के अकाउंट के क्रेडिट साइड में बाय कैश लिखा था। तो इस प्रकार ये जो हमारा कैपिटल अकाउंट है ये कंप्लीट हो गया और बैलेंस हम देख रहे हैं कि डेबिट और क्रेडिट साइड का बराबर हो गया। तो इस प्रकार हमने नई पूंजी को जो एडजस्ट किया है, इसलिए इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं उनमें पूंजी का समायोजन किया जाता है।